पाठ 21 संवाद लेखन Dialogue Writing. संवाद का अर्थ है बातचीत। दो व्यक्तियों के बीच हो रही बातचीत को ही संवाद या वार्तालाप कहा जाता है। संवाद करते समय ध्यान देने योग्य बातें। वार्तालाप करते समय शब्दों का ध्यान रखना चाहिए। हमें कटु शब्दों के प्रयोग से बचना चाहिए। एक दूसरे से आदर के साथ वार्तालाप करना चाहिए। सरल भाषा का ही प्रयोग करना चाहिए। वार्तालाप के कुछ उदाहरण देखिए। एक, दो मित्रों के मध्य वार्तालाप। सक्षम। क्या तुमने गृह कार्य पूरा कर लिया? विनीत। नहीं, खेलने के बाद करूँगा। मैंने तो विद्यालय से घर आने के बाद ही पूरा कर लिया था। इतनी जल्दी? हाँ, अब मैं मैच खेलने जाऊँगा। अरे, मैं तो भूल ही गया, आज तो मैच खेलने जाना था। कल से तुम भी अपना गृह कार्य समय से पूरा कर लेना। ठीक है। दो, अध्यापिका तथा छात्र के मध्य वार्तालाप। अध्यापिका, निक्षय, तुमने फूल क्यों तोड़ा था? निक्षय, मैम वह बहुत ही सुंदर लग रहा था। तुम्हें फूल नहीं तोड़ना चाहिए था। देखा नहीं वहाँ बोर्ड भी लगा था। Sorry ma'am. बेटा, फूल तो हमारे मित्र होते हैं, हमें उनका ध्यान रखना चाहिए। जी मैम, आगे से ऐसी गलती नहीं होगी। हमने सीखा, संवाद करते समय सरल भाषा का प्रयोग करना चाहिए, कटु शब्दों के प्रयोग से बचना चाहिए।